फिल्मों और धारावाहिक को देखकर लोगों में goldman बनने का ट्रेंड चला हुआ है और लोग ज़्यादा से ज़्यादा सोने की ज्वेलरी की खरीदारी कर पहन रहे हैं, जिससे समाज में इनका दबदबा बना रहे और आर्थिक स्थिति से भी मजबूत माने जाते हैं। वहीं Patna City में dhanteras और छोटी दीपावली के मौके पर लोग जहां सोने की ज्वेलरी और चांदी के सिक्के खरीद रहे हैं, वहीं सोने के गहने पहनने का शौक रखने वाले कुछ लोग goldman बनने के लिए आर्टिफिशियल यानी कि सिटी Gold के गहने पहनकर अपने शौक को पूरा कर रहे हैं। गले में भारी भरकम गहने पहने, हाथों में बहुत सारे गहने लिए goldman को देखकर लोग दंग हैं। वहीं goldman बनने की चाहत रखने वाले पंकज मिश्रा का कहना है कि सोने की कीमती गहने पहनना उनके बस की बात नहीं है, इसलिए dhanteras पर अपनी हैसियत के अनुसार सिटी Gold यानी कि आर्टिफिशियल गहने खरीदकर अपना शौक पूरा कर रहे हैं। वहीं आर्टिफिशियल ज्वेलरी बेचने वाले दुकानदार की माने तो सिटी Gold सोने के गहने का सेम कॉपी है, इसे देखकर असली और नकली का पहचान कर पाना बेहद मुश्किल है। आर्टिफिसियल Gold पहनकर लोग फ्री होकर बाजारों में घूम रहे हैं। वहीं Gold बेचने वाले दुकानदार की माने तो सोना कितना भी महंगा हो जाए पर लोग गहने खरीदेंगे ही और पहनेंगे भी। पहले तो महिलाएं सोने के गहने पहनने का शौक रखती थी, अब पुरुषों में भी goldman बनने का एक ट्रेंड चला हुआ है और इस बार dhanteras चांदी के साथ साथ सोने के गहने भी खरीद रहे हैं। सोने के गहने पहनने से उनकी आर्थिक स्थिति का पता चलता।
इसका समय है ऐसा में आप क्या खरीदने आई हैं?
हम लोग Gold का लेना मतलब उतना नहीं इसलिए सिटी Gold का लेना ज़्यादा अच्छा लगता है और नए नए तरह के डिज़ाइनिंग इसमें Gold से ज़्यादा सिटी Gold में ज़्यादा डिज़ाइनिंग आ रही है इसलिए अच्छा लगता है इसी में लेना।
क्यों Gold आपको पसंद नहीं आ रहा है क्या कारण है?
Gold इतना हम लोग लेना नहीं उतना हम लोग को बचत नहीं है और सिटी Gold है कि नए नए डिज़ाइनिंग भी और कम बचत में ही हम लोग को बचत में ही लेना आ जाता है।
हाँ ऐसा है। हाँ, कम बजट में जो है ये हो जाएगा इसीलिए।
हाँ।
क्या नाम हुआ?
संध्या कुमारी।
Patna City से TheHdNews के लिए अनिल कुमार की रिपोर्ट।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।